इस वक्त हमारे साथ उद्धव बाला साहब ठाकरे गुट की शिवसेना की प्रियंका चतुर्वेदी लाइव जुड़ रही हैं। प्रियंका जी, आपके लिए क्या देजावू हो रहा था? क्योंकि आप लोगों ने शिवसेना में जो कुछ होते हुए देखा, आज लगभग उसी लाइन पर सब कुछ NCP में हो रहा था। NCP का आयोजन था और वहां पर शरद पवार को अजीत पवार रिटायर होने की सलाह दे रहे थे। अजीत पवार के साथ 31 अब तक दिख रहे हैं, हालांकि वो दावा 38-40 का कर रहे हैं, 31 दिख रहे हैं। क्या भतीजा भारी साबित हुए? और अगर अजीत पवार भारी साबित हुए तब तो फिर ये पूरे महाराष्ट्र विकास अघाड़ी के लिए, शिवसेना के लिए, सबके लिए साइकोलॉजिकली बहुत बड़ा झटका है, सेटबैक है।
ये एक साल पहले भी कहा गया था कि साइकोलॉजिकल सेटबैक है, पर ये हमारे लिए पॉलिटिकल सेटबैक नहीं था, हमारे काडर के लिए सेटबैक नहीं था, ये काडर के लिए मूव फॉरवर्ड था कि जो लोग गए वो ना शिवसेना पार्टी के साथ थे, ना शिवसेना की विचारधारा के साथ थे, शिवसेना से अलग हो गए। किसके वजह से? सत्ता बल की वजह से, धन बल की वजह से और सेंट्रल एजेंसीज की वजह से। तो हमारा काडर पूरी जोश से जमीनी में जमीन पर काम कर रहा है, उद्धव बाला साहेब ठाकरे जी के साथ खड़ा हुआ है और उद्धव बाला साहेब ठाकरे जी ने एक निर्णायक जो डिसीजन होता है सुप्रीम कोर्ट से वो हमें प्राप्त हुआ है, जो कि जो शायद हो सकता है अब आने वाले समय में NCP पे लागू हो कि वो शेड्यूल टेन का, जो इसका हवाला मैं पहले भी दे रही थी कि पॉलिटिकल पार्टी लेजिस्लेटिव स्ट्रेंथ जो भी उनके साथ जाए, पार्लियामेंट्री पार्टी स्ट्रेंथ कोई भी इनके साथ जाए, पॉलिटिकल पार्टी इन दोनों के ऊपर होती है। चीफ विप हो या आपके फ्लोर लीडर हो, वो निर्णय पॉलिटिकल पार्टी लीडर करते हैं। वो बहुत स्पष्ट शेड्यूल टेन में था ही, अब फिर से रीइटरेट फाइव जज बेंच ने किया है। तो हमने भी यही अभी सुप्रीम कोर्ट के हवाले से यहाँ पे गया है स्पीकर के पास, स्पीकर ने अब तक निर्णय नहीं लिया है। हम फिर से सुप्रीम कोर्ट के दरवाजे गए हैं कि सुप्रीम कोर्ट को इनको याद दिलाना पड़ेगा स्पीकर को कि उनकी कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी क्या कहती है और कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या कहती है, और ये सोलह लोग डिस्क्वालीफाई होंगे ही। तो देजावू कहें या इनको सबक सिखाएंगे, सबक हमने सिखाया, सबक आने वाले समय में समय इन लोगों को सिखाएगा जिन्होंने NCP के साथ गद्दारी की। पर बात बात तो सही है, आप नाक कहीं से भी पकड़ लें, अभी जो भारतीय जनता पार्टी की हालत है वो उसकी तरह है कि वो जान गए हैं कि वो अकेले ये लड़ाई नहीं लड़ सकते हैं, महाराष्ट्र में हारेंगे और मुंह के बल गिरेंगे।
आज अजीत पवार ने आज मंच से एक और बात कही। उन्होंने कहा 2017 में शरद पवार ने हमें कहा था कि आप जाकर BJP से बात कीजिए, हम समर्थन देकर सरकार बनाएंगे, और तब BJP ने कहा नहीं, 25 साल के हमारे आलाई हैं शिवसेना, हम उनको भी साथ रखेंगे, आपको भी आना है तो आ जाइए। जिस पर शरद पवार ने कहा कि नहीं, हमें नहीं जाना है, शिवसेना के साथ अगर रहेगा साथ में तो हम सरकार नहीं बनाएंगे। और फिर 19 में उन्होंने शिवसेना के साथ सरकार बना ली। अब इस पर क्या आप, मुझे ध्यान नहीं आ रहा है ठीक से कि आप तब तक कांग्रेस से शिवसेना में आ चुकी थी या नहीं आई थी, आपके सामने ये पूरी घटना हुई है या नहीं हुई है, लेकिन अगर अजीत पवार इतना गंभीर आरोप लगा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि फिर आप शिवसेना के साथ सरकार बना रहे हैं, विचारधारा की बात कहाँ रह जाती है, आप BJP के साथ कहते हैं कि नहीं बनाएंगे।
चलिए, आपके ध्यान से निकल गया होगा, मैं आपको याद दिला देती हूँ। मैं 2019 में शिवसेना से जुड़ी थी और 2019 से लेकर मैं अब तक शिवसेना में हूँ, उद्धव बाला साहेब ठाकरे जी के नेतृत्व में काम कर रही हूँ। अब रही बात 2017 की, अब तो उनकी जिम्मेदारी बन जाएगी ना अजीत पवार की, जैसे एकनाथ शिंदे की बनी कि थाली, पूजा की थाली लेकर बीजेपी के सामने आरती करते रहे, इस उम्मीद में कि उनका जो पॉलिटिकल अस्तित्व है अब बीजेपी के हवाले कर दिया गया है। पहले एकनाथ शिंदे ने कर दिया था अपना हवाला, अब देखिए कैसे किया, यूज एंड थ्रो कर दिया। अब यही हश्र इनका होने वाला है अजीत पवार जी का। 31 एमएलए के साथ गए हों, 36 के साथ गए हों, 40 के साथ गए हों। मैं बस एक चीज यहाँ पर कहना चाहूंगी, जो आपने कहा शिवसेना के साथ कर सकते हैं तो बीजेपी के साथ क्यों नहीं, तो उसका जवाब तो आज खुद शरद पवार जी ने दे दिया। उन्होंने बाकायदा स्पष्ट होकर कहा कि शिवसेना वो पार्टी नहीं है जो हिंदुत्व को विभाजनकारी तरीके से सोचती है। जिस तरीके से भारतीय जनता पार्टी ने हिंदुत्व को एक गाली बना दिया है, विभाजनकारी सोच पूरे देश में लागू कर दी है, वो हमारा हिंदुत्व नहीं है। तो मैं यहाँ पे क्या स्पष्टीकरण दूं, अगर चाचा भतीजे की लड़ाई चल रही है, वो कुछ टीका टिप्पणी एक दूसरे पे कर रहे हैं, उन्होंने कुछ कहा, शरद पवार जी ने जवाब दे दिया। और उन्होंने 2019 में साथ हमारे अलायंस किया। अलायंस हमारी विचारधाराओं को लेकर नहीं था, अलायंस ये था कि महाराष्ट्र को प्रगति और उन्नति की तरफ लेकर जाएंगे। किसी से ये नहीं कहा था कि आप अपनी विचारधारा बदलो या हम अपनी विचारधारा बदलेंगे। और वो अच्छी खासी सरकार चल रही थी, अजीत पवार को उसमें कोई दिक्कत नहीं थी, इन 40-41 एमएलए को कोई दिक्कत नहीं थी। इनको तो दिक्कत तब शुरू हुई जब सत्ता इनके हाथ से चली गई। तो जो लोग लड़ाई नहीं करना चाहते हैं, घुटनों के बल भारतीय जनता पार्टी के पास दिखना चाहते हैं, वो पूजा की थाली लेकर बैठेंगे। तो जो बीजेपी उनसे कहेगी तोते की तरह रटो, वो रटकर स्पीचेस में सुनाएंगे। तो मैं उसका क्या स्पष्टीकरण दूं?
अच्छा प्रियंका जी, लेकिन एक साइड इफेक्ट इस पूरे घटनाक्रम का ये रहा है, ये आखिरी सवाल है आपसे, कि देखिए बीजेपी और एकनाथ शिंदे की जो सरकार चल रही है वो उनको जरूरत नहीं थी किसी पार्टी के विधायकों की, लेकिन इस एक कदम से NCP का यूं बिखरना, अजित पवार और शरद पवार का पब्लिकली एक दूसरे पर इस तरह से हमला करना, उस पूरे तिलिस्म को मिटाता है कि शरद पवार, उनका दबदबा ऐसा है कि उनकी पार्टी के सामने सब नत, में, उनके सामने उनकी पार्टी में सब नतमस्तक है। प्रफुल्ल पटेल, छगन भुजबल, जितने भी वहां पर नेता थे, अदिति तटकरे के पिता वहां पर थे, वहां पर आप अजित पवार के साथ जो अन्य नेता छगन भुजबल, मतलब अब वो तिलिस्म जो एक शरद पवार का था, जो विपक्षी एकजुटता में भी बहुत प्रखर होता था, वो तिलिस्म टूटा है। एक तरफ शिवसेना में दो फाड़ हो गए हैं तो दूसरी तरफ NCP, उसमें भी अब दो फाड़ साफ दिख रहे हैं, पब्लिक में दिख रहे हैं, एक दूसरे पर आ, एक दूसरे पर मिट्टी उछाला जा रहा है, कीचड़ उछाला जा रहा है।
देखिए, तिलिज्म तिलिज्म हटना या उनकी जो जो उनका एक वो ऑरा रहा है वो खत्म होना, ये सब टेलीविजन पे आपको ठीक लगता होगा, नेशनल चैनल पे आप लोग माइक्रो स्थिति क्या है महाराष्ट्र में शायद हो सकता है नहीं समझ में आ रही हो, पर ये मैं आपको लेकर जाना चाहती हूँ 2019 में यही कहा जा रहा था शरद पवार जी खत्म हो गए हैं, शरद पवार जी नहीं कर सकते हैं, पर उन्होंने वो लड़ाई लड़ी। तब अजीत पवार कहाँ थे जब उन्होंने कहा, आज कह रहे थे तिरासी उम्र के हो गए हैं, रिटायर नहीं हो रहे हैं, तब कहाँ थे जब 2019 में वो अकेले लड़ाई लड़ रहे थे, बारिश में भीग भीग कर उदयन राजे भोसले के खिलाफ लड़ाई लड़कर जीत कर आए थे। तो ये कहना किसी का करिश्मा खत्म हो जाए क्योंकि कुछ लेजिस्लेटिव लोग ईडी आईटी के हवाले सत्तर हजार करोड़ का करप्शन कर कर जो चार्जेस, मैं नहीं बोल रही हूं, नेशनल करप्ट पार्टी तो प्रधानमंत्री ने उनको उपाधि दी है, उन सारे करप्ट लोगों को अपने पास लेकर बैठकर सबसे करप्ट पार्टी तो बीजेपी बन गई है, क्लीन चिट दे देती है पर करप्ट लोगों को अपने पास ले लेती है। तो किसी का मैं कह सकती हूं राजनीति में अस्तित्व खत्म नहीं होता है, टेम्पररी सेटबैक हो वो पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड ही होता है। मैंने आपको शिवसेना का हवाला दिया, ये हमारे लिए तो पॉजिटिव मूवमेंट फॉरवर्ड है, हमारी पॉपुलैरिटी बढ़ी है, हमारे से काडर और जुड़ा है और आने वाले समय में महाविकास अघाड़ी के रूप में हम लोग फिर से विजयी होकर आएंगे। वो आपका पोल कुछ ही दिनों में अगर आप पोल करेंगी वो आपको ऑन ग्राउंड स्थिति भी बता देगा।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका प्रियंका चतुर्वेदी जी, सांसद उद्धव ठाकरे गुट शिवसेना के हमारे साथ जुड़ने के लिए।